लव्य वेवस्ता अध्याए नव आठवे दिन मुसा ने हारुन और उसके पुत्रों को और इस्राइली पुरुणियों को बुलवा कर हारुन से कहा, पाब बली के लिए एक निर्दोश बच्ड़ा और होम बली के लिए एक निर्दोश मेंधा लेकर यहवा के सामने भेड चड़ा। और इस्राइलियों से यह कहा कि तुम पाब के बली के लिए एक बक्रा और होम बली के लिए एक बच्डा और एक भेड का बच्चा लो जो एक वर्ष के हो और निर्दोश हो और मेल बली के लिए यहवा के सनमुख चड़ाने के लिए एक बैल और एक मेंधा और तेल से सने हु मैदे का एक अन्नबली भी ले लो क्योंकि आज यहोवा तुमको दर्शन देगा और जिस जिस वस्तु की आग्या मूसा ने दी उन सबको वे मिलापवाले तंबु के आगे ले आए और सारी मंडली समीब जाकर यहोवा के सामने खड़ी हुए तब मूसा ने कहा यह वह काम है जिसके करने के लिए यहोवा ने आग्या दी है कि तुम उसे करो और यहोवा की महिमा का तेज तुमको दिखाए पड़ेगा और मूसा ने हारुन से कहा यहोवा की आग्या के अनुसार वेधी के समीब जाकर अपने पाप बली और होम बली को चढ़ा कर अपने और सब जनता के लिए प्रायश चित्त कर और जन्ता के चढ़ावे को भी चढ़ा कर उनके लिए प्रायश चित्त कर इसलिए हारुन ने वेदी के समीब चाकर अपने पाप बली के बच्छटे का बलिदान किया और हारुन के पुत्र लोहु को उसके पास ले गए तब उसने अपनी उंगली को लोहु में डुबा कर वेदी के सिंगों पर लोहु को लगाया, और शेश लोहु को वेदी के पाय पर उंडेल दिया, और पापवली में की चरबी और गुर्दों और कलेजेपर की झिल्ली को उसने वेदी पर जलाया, जैसा यहवा ने मूसा को आग्या दी थी, और मास और उसने च्छावनी से बाहर आग में जलाया, तब होमबली पशु का बलिदान किया, और हारुन के पुत्रों ने लोहु को उसके हाथ में दिया, और उसने उसको वेदी पर चारो ओर छिड़का, तब उन्होंने होमबली पशु का टुकडा टुकडा करके सीर सहित उसके हाथ में दे दिया, और उसने उनको वेदी पर जला दिया, और उसने अतड़ियों और पावों को धोकर वेदी पर होमबली के उपर जलाया, और उसने लोगों के चढ़ावे को आगे लेकर और उस पावबली के बकरे को जो उनके लिए था लेकर उसका बलिदान किया, और पहले के समान उसे भी पावबली करके चढ़ाया, और उसने होंबली को भी समीप ले जाकर विधी के अनुसार चढ़ाया और अन्नबली को भी समीप ले जाकर उसमें से मुठी भर वेदी पर जलाया यहां भूर के होंबली के अलावा चढ़ाया गया और बैल और मेंधा अर्था जो मेलबली पशु जनता के लिए थे वे भी बली किये गए और हारुन के पुत्रों ने लुहु को उसके हाथ में दिया और उसने उसको वेदी पर चारो ओर छड़क दिया और उन्होंने बैल की चरवी को और मेंधे में से मोटी पूच को और जिस चरवी से अतड़िया ढपी है उसको और गुरुदो सहीत कलेजे पर की जिल्ली को भी उसके हाथ में दिया और उन्होंने चरवी को चातियों पर रखा और उसने वह चरवी वेदी पर जलाई परंतु चातियों और दहिनी जांग को हारुन ने मुसा की आग्या के अनुसार हिलाने की भेट के लिए यहवा के सामने हिलाया तब हारुन ने लोगों की ओर हाथ बढ़ा कर उन्हें आशिरवाद दिया और पाप बली, होम बली और मेल बलीों को चढ़ा कर वह नीचे उतर आया तब मुसा और हारुन मिलाप वाले तंबू में गए और निकल कर लोगों को आशिरवाद दिया तब यहवा का तेज सारी जनता को दिखाई दिया और यहवा के सामने से आग निकल कर चरवी सहीत होम बली को वेदी पर भस्म कर दिया इसे देखकर जनता ने जैजेकार का नारा मारा और अपने अपने मुह के बल गिरकर दंडवत किया